हेलो दोस्तों, हिंदी मेरे पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आपकी वीडियो में सुबह से हम तीन वीडियो आपके लिए अपलोड कर चुके हैं। अब जो ये फोर्थ वीडियो आपके लिए अपलोड होने जा रही है, ये बीए FIRST YEAR वालों के लिए है। बीए FIRST YEAR के स्टूडेंट्स की काफ़ी टाइम से क्वेरी आ रही थी कि मैडम सेकंड पेपर का भी QUESTION BANK लेकर आइए। तो वैसे तो मैं इसके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ और अब मैं आपके लिए इसका QUESTION BANK लेकर आई हूँ। और जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो स्टूडेंट चाहे वह सेकेंड ईयर है चाहे थर्ड ईयर है, लाइक तो एक बनता है, करते रहिए, क्योंकि हिंदी मिरर की तरफ से first year, second year, third year को चार सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है। तो सभी लाइक तो ज़रूर कीजिए और अगर आप सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं तो इसको शेयर कीजिए FIRST YEAR के स्टूडेंट्स के लिए, और सभी FIRST YEAR के स्टूडेंट्स एक दूसरे के लिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सभी की हेल्प हो सके। अब हमने जो यूनिट वन है उसके क्वेश्चंस बनाए हैं आठ, ठीक है। आठों क्वेश्चन में से आपका जो, हाँ एक चीज़ और बतानी है मुझे स्टूडेंट्स को कि आपका जो ईयरली वाला जो पहले पैटर्न था वो सेवेंटी फाइव नंबर का आता था, ठीक है। उसमें जो क्वेश्चंस आते थे तो आपकी जैसे व्याख्या आ गई, व्याख्या के साथ फिर आपके चार क्वेश्चंस आते थे। ये चार क्वेश्चंस आपके, सॉरी पांच क्वेश्चन आते थे आपके चार नंबर के, तो ट्वेंटी नंबर का आपका ये बनता था। जो व्याख्या होती थी वह सात सात प्लस सिक्स, तो ये ट्वेंटी नंबर के ये होते थे, और फिफ्टी नंबर के आपके आते थे एमसीक्यू। तो इस बार भी हो सकता है यही पैटर्न आपका आए, क्योंकि पहले ईयरली सत्रह तक चला, फिर एटीन से आपका सेमेस्टर आ गया था और ट्वेंटी में ईयर आया, लेकिन ईयर आने के बाद भी एमसीक्यू बेस ही पेपर हो रहे थे कोविड की वजह से, ठीक है। तो फिफ्टी क्वेश्चंस वहाँ पर आए थे, लेकिन वो हंड्रेड नंबर के आते थे। अब पैटर्न क्या रहेगा इस चीज़ का मैटर नहीं है, आप दोनों पैटर्न की तैयारी रखिए, हंड्रेड नंबर की भी और सेवेंटी फाइव नंबर की भी, ठीक है। क्वेश्चंस भी आएंगे और एमसीक्यू ज़रूर आएंगे, एमसीक्यू की तैयारी कीजिए। एमसीक्यू लास्ट ईयर मैंने बहुत पढ़ाए थे तो उसमें से जाकर आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं एमसीक्यू के भी अलग से एक वीडियो बनाऊंगी आपके लिए सभी यूनिट में से। अब पहले हम देखते हैं यूनिट वन में प्रश्न वन क्या बन रहा है। अलंकार किसे कहते हैं स्पष्ट कीजिए, आपको मालूम ही है। आपकी जो फर्स्ट यूनिट है उसमें अलंकार है, छंद है, आपके रस हैं, तो इस चौपाई छंद है, ठीक है, यहीं से क्वेश्चन आपके बनेंगे। तो दूसरा क्वेश्चन है, यमक अलंकार को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। उपमा अलंकार किसे कहते हैं, उपमा अलंकार के अंगों को उदाहरण सहित समझाइए। चौपाई छंद को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। वीर रस का उदाहरण देते हुए वीर रस की परिभाषा दीजिए। मात्रिक छंद किसे कहते हैं, किन्हीं तीन मात्रिक छंदों का लक्षण उदाहरण सहित समझाइए। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का संक्षिप्त वर्णन प्रस्तुत कीजिए। अब आपकी जो फर्स्ट यूनिट है वहाँ से क्वेश्चंस आपके लॉन्ग और शॉर्ट कैसे निकलेंगे ये चीज़ भी आपको समझा देते हैं। पहले क्वेश्चन और देख लेते हैं।
फिर है शब्द शक्ति से आप क्या समझते हैं? शब्द शक्तियों के भेदों की परिभाषा देते हुए उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार से ये प्रश्न आपके फर्स्ट यूनिट में से आठ क्वेश्चंस हमें जो अच्छे लगे, जो हमें लगता है कि इम्पोर्टेंट है, वो हम लेकर आए हैं। तो अब आपके अलंकार में हमने यमक लिया, उपमा लिया, बाकी बचे आपके उत्प्रेक्षा, रूपक, श्लेष, तो इनको भी आप पढ़ लेना। ठीक है, ये तो हम उदाहरण के तौर पर आपके लिए प्रश्न लेकर आए आ रहे हैं कि इस तरह के प्रश्न बन सकते हैं। अब जब आपके अलंकार दो प्रकार के हैं, दोनों आपको पता है, शब्दालंकार और अर्थालंकार, दोनों ही अलंकार आपके सिलेबस में है, शब्दा भी और अर्था भी। तो अलंकार किसे कहते हैं, अलंकार के जो भेद हैं वो भी याद कर लीजिएगा। अब आपके जो शब्दालंकार है, अर्थालंकार के भेद भी कितने हैं आपके, शब्दालंकार उपमा, रूपक और अनुप्रास। फिर आपके जो हैं यमक और श्लेष और उत्प्रेक्षा, यहाँ पर हमने यमक उपमा लिया, तो आप ये चारों भी पढ़ लेना। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। अब आगे प्रश्न आपका बन सकता है, चौपाई छंद को उदाहरण सहित समझाइए। अब हमने इसमें छंद आपका सिर्फ चौपाई लिया है, लेकिन आपके सिलेबस में मात्रिक छंद है, इसलिए हमने यहाँ मात्रिक छंद भी डाल दिया और चौपाई अलग से डाल दिया है। किन्हीं तीन मात्रिक छंदों का लक्षण उदाहरण से ही समझाइए। अब हमने तीन ही लिए हैं और आपके सिलेबस में क्या है, दोहा, सोरठा, चौपाई, हरिगीतिका, कुंडलिया, पाँच छंद हैं। पाँच में से हमने तीन ले लिए, हो सकता है दो पूछ लें, हो सकता है चार पूछ लें, हो सकता है पाँच पूछ लें, तो पाँचों आप पढ़ लीजिए। हो सकता है यहाँ चौपाई की जगह वो दोहा पूछ लें आपसे, हो सकता है सोरठा पूछ लें, तो पढ़ आप सारा लीजिए। पेपर हमने आपको बता दिया है कि इस तरह से क्वेश्चन आपके बनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रस कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का संक्षिप्त वर्णन प्रस्तुत कीजिए। तो इसमें सारे ही रस हमने ले लिए हैं, ऊपर हमने सिर्फ वीर रस लिया था। अब आते हैं शब्द शक्ति से आप क्या समझते हैं, शब्द शक्तियों में भेदों की परिभाषा देते हुए उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। यहाँ कुछ अलग से नहीं डाला, शब्द शक्ति में तीनों शक्तियों के बारे में आप पढ़ लो, अभिधा, लक्षणा और तीनों लक्षणों के आप जो जितनी भी ये लक्षणा है, अभिधा है, इनके बारे में आप पढ़ लीजिए तीनों शब्द शक्तियों के बारे में। तो ये तो रही आपकी फर्स्ट यूनिट क्लियर हो चुकी होगी सबको। अब यहाँ पर क्वेश्चंस आपके शॉर्ट में और लॉन्ग में, लॉन्ग क्वेश्चन मैंने कहा ना सेवेंटी फाइव का जो पेपर आता है उसमें पाँच क्वेश्चन आते हैं चार चार नंबर के। अब चाहे इन्हें आप लॉन्ग में लिखिए, चाहे आप इन्हें शॉर्ट में लिखिए। और अगर हंड्रेड नंबर का आता है उसमें शॉर्ट आएँगे, यही पाँच क्वेश्चन बीस नंबर के। और आपके मैंने सेवेंटी फाइव का बताया तो थर्टी नंबर के आपके लॉन्ग आ जाते हैं, दस दस नंबर के, दस दस नंबर के तीन क्वेश्चन करने के लिए आते हैं। वहाँ पर फिर टेन नंबर का आपका एम सी क्यू आएगा, वो फिफ्टीन नंबर का नहीं आएगा। तो ये दो पैटर्न हैं आपके, ठीक है।
चलिए अब आते हैं आपकी यूनिट टू थ्री फोर, तीनों एक साथ मैंने ले ली हैं, तीनों के क्वेश्चन एक साथ ले लिए और व्याख्या एक साथ ले ली है। मैंने जो व्याख्या ली है इनसे अदर भी व्याख्या आ सकती है, पर जो इम्पोर्टेंट लगी मैंने वो ली। पहली है अमीर खुसरो से खुसरो रैन सुहाग की, फिर तुलसीदास जी की खेती ना किसान भीख भली, ये बिहारी की मेरी बो बाधारो मानसरोवर से लिया गया है ये, और धोमनु ये आपका भ्रमर गीत से है। ठीक है, तो ये व्याख्या ली है और इन ये सब व्याख्या के नोट्स हमारे पास है, अगर आपको नोट्स भी चाहिए तो उसकी भी वीडियो आपके लिए बना दी जाएगी। अब आगे देख लीजिए, अमीर खुसरो का जीवन परिचय कर लीजिए, भ्रमर गीत का आशय और उद्देश्य स्पष्ट कीजिए, तुलसीदास का काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है सिद्ध कीजिए, बिहारी के दोहे गागर में सागर हैं उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं और किस तरह के प्रश्न आपके बन रहे हैं। अब प्रश्न नंबर आपका यहाँ पर सिक्स है, सेकंड यूनिट से सगुण काव्य की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, कबीर की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। यहाँ थोड़ा सा आपको समझा देती हूँ। कबीर की जो भाषा शैली है, सधुकड़ी कहा गया है, पंचमेल खिचड़ी कहा गया है। तो सधुकड़ी जो कहा है वह रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, पंचमेल खिचड़ी कहा है श्याम सुंदर दास जी ने। तो इन दोनों को ही लेकर आप उनकी भाषा शैली पर प्रकाश डाल सकते हो। भूषण की रस योजना, भूषण जी को वीर रस का कवि कहा गया है, तो किस क्यों कहा गया इनको वीर रस का कवि, इस रस इसको लेकर आप इनकी रस योजना पर प्रकाश डाल सकते हैं। फिर नेक्स्ट है पृथ्वीराज रासो की रस योजना, जो पृथ्वीराज रासो किस रस को लेकर लिखा गया है तो उसका आपको वर्णन करना है। फिर मानसरोदक खंड की क्या विशेषता है, मानसरोदक खंड बहुत अच्छे से कराया गया है, आप उसको देख सकते हैं। अगर नहीं मिल रही है वीडियो तो हमें बताएं, लिंक आपको सेंड कर देंगे। सूरदास वात्सल्य के कवि हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है, बन सकता है एग्जाम में। जितने भी प्रश्न हम लेकर आए सारे इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। संत काव्य प्रमुख प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए। संत काव्य आपके यहाँ जो सिलेबस में है भक्ति काल है, भक्ति काल में आपको पता ही है कि जो है इसको दो भागों में बांटा गया है, निर्गुण और सगुण, जिसका प्रश्न हमने आपको ऊपर भी दिया, सगुण काव्य की विशेषताएं। अब ये जो निर्गुण और सगुण है, निर्गुण वाले क्या हैं आपके जो है संत हैं, और जो सगुण में है वो सूफी भी आते हैं। ठीक है, प्रेमाश्रयी और ज्ञानाश्रयी, जो ये बांटा गया है प्रेमाश्रयी और ज्ञानाश्रयी भी कहा गया है। जो ज्ञानाश्रयी वाले हैं वो सूफी हैं, जो प्रेमाश्रयी वाले हैं वो सूफी हैं, और जो ज्ञानाश्रयी वाले हैं उसमें कबीरदास जी आते हैं। तो आपके कबीर हैं, और जो जायसी जी हैं वो आपके प्रेमाश्रयी शाखा में आते हैं। चलिए आगे देखते हैं, जायसी के रहस्यवाद की विशेषताएं बताइए। सगुण काव्य निर्गुण काव्य का अंतर मैंने अभी आपको बताया है कि जो भक्ति काल है दो भागों में है, सगुण और निर्गुण।
और इस तरह से ही इसको जो है सगुण और निर्गुण को ही प्रेमाश्रयी और ज्ञानाश्रयी का नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रबरदाई के व्यक्तित्व व कृतित्व पर प्रकाश डालना है आपको, उनकी जीवनी लिखनी है। चंद्रबरदाई आपको पता ही पृथ्वीराज रासो। तुलसी के लोकनायक रूप पर प्रकाश डालना है। जायसी के महाकाव्य पद्मावत की क्या विशेषताएँ हैं? बहुत अच्छे प्रश्न हैं और कई बार आपको समझा चुकी हूँ इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेमाख्यान काव्यों की विशेषताएँ बताइए। अभी मैंने आपको समझाया है कि प्रेमाश्रयी और ज्ञानाश्रयी, प्रेमाश्रयी ही प्रेमाख्यान है, ठीक है। तो इसके जितने भी कवि हैं, जायसी तो हैं ही आपके सिलेबस में, आप जायसी के बारे में ही सब कुछ लिख सकते हो या फिर एक दो और कवि उठाकर उसके बारे में भी आप बता सकते हो। फिर नेक्स्ट है, कबीर एक कवि बाद में थे, पहले एक समाज सुधारक हैं। इस कथन की पुष्टि कीजिए। ये कथन मैं आपको बता देती हूँ, हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा कहा गया है। तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा इनके बारे में, तो इसके बारे में ये बहुत अच्छी वीडियो मैंने बना रखी है कबीर दास जी की, अलग से ही कबीर एक समाज सुधारक, उसको आप देख सकते हो। पर्चा के अंग, विरह के अंग, सुमिरन के अंग, पदों की आप व्याख्या देख लीजिएगा। अगर नहीं है तो कल मैं हैंड रिटन इसके नोट्स अपलोड करूँगी। सारा कबीर दास जी का जितना भी, जितने भी अंग हैं, जितने भी अंग आपके सिलेबस में हैं, उसकी मैं वीडियो अपलोड करूँगी। तो तब तक आपको हिंदी मिरर के साथ बने रहना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। और इतनी मेहनत के बाद एक लाइक तो बनता है आपकी तरफ से, कर दीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा सभी स्टूडेंट्स के लिए, जितने भी श्रीदेव सुमन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। और साथ में कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी सेंड करते रहिए। पूरी हो रही है, थोड़ा टाइम लग रहा है लेकिन पूरी की जाएंगी। एग्ज़ाम की तैयारी आपकी बहुत अच्छी चल रही होगी, तो इसके लिए क्वेरी सेंड करते रहिए और बने रहिए हिंदी मिरर के साथ।